Welcome back guys to another very important video of CGL 2023। एक चीज़ यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, SSC CGL 2023 और 2024 में क्या इफेक्ट आने वाला है because of that humongous high cut off in tier 1। Tier 1 में हम लोगों को पता है cut off कितना गया हुआ है, 150 फॉर जनरल, ठीक है जी, 150 गया हुआ है फॉर जनरल। अब 150 बहुत लोगों को नहीं मिला है तो बहुत लोगों को cut off नहीं क्लियर हुआ है, तो ये सब लोग जाने वाले हो आप लोग जो CGL 2024 है। और सब जगह में मैं पढ़ भी रहा था कि 2024 में ज़्यादा वैकेंसीज आने वाला है, जो करीबन सही भी है कि वैकेंसीज ज़्यादा आने वाला है। बट एक बार इस, इस साल का, अ, CGL देख लेते हैं। अभी टायर 2 में जाने वाले हैं बहुत लोग, तो टायर 2 में जाने के लिए उससे पहले अगर तुम ऐसी तरफ के वीडियो देखते हो या टायर 2 या आप, अ, CGL में इंटरेस्टेड हो, ये चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देना। Made For SSC का इंस्टा फेसबुक टेली कोई भी क्वेरी है वहाँ पे डाउट पूछना। और ये जो वीडियो है, इस वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है स्पेशली फॉर टायर 2 कैंडिडेट्स, तो ज़रूर पूरा एंड तक देखना। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, जो बुक्स है, जो भी लोग टायर 2 में जाने वाले हो, Agrawal EXAMCART is your destination for the books. मैं ये पहले भी बता चुका हूँ। ये जो दो बुक्स है मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और जनरल इंग्लिश, ये दोनों बुक इतना अच्छा है। मैं ये पहले क्वांटिटेटिव के बारे में अगर बात कर भी लेता हूँ तो क्वांटिटेटिव में आप देख सकते हो कि स्टैंडर्ड डिविएशन इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स करके भी दिया हुआ रहता है और अलग-अलग से एग्जाम्पल्स रहता है जो आप लोगों का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, न्यू ईयर का क्वेश्चन, एक्सपेक्टेड ईयर क्वेश्चंस, ये सब यहाँ पे रहता है। This is a very important book, specially वो जो स्टैटिस्टिक्स का पार्ट है, वो जो प्रोबेबिलिटी का पार्ट आ रहा है, वो सब के लिए ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट है। और मेरे टाइम में तो सबसे अच्छा बुक था किरण, लेकिन मैं ये ब-, बताना चाहता हूँ एंड बहुत ऑनेस्टली बता रहा हूँ कि ये बुक्स किरण से भी अच्छा है for knowing and solving the concepts. Import, important examples देके बता हुआ है। और ये जो इंग्लिश बुक है, इस साल इंग्लिश में 135 है जो लोग टायर 2 में जाने वालों, तो this book will be a very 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 much help to you. सब इंटरजेक्शन हिंदी और इंग्लिश, जो लोग हिंदी में अच्छे हो, हिंदी के लिए बहुत अच्छे से बाइलिंगुअल में दिया हुआ है बुक में। तो book links are in the description और फर्स्ट कमेंट में मैं दे दूंगा, वहाँ पे ज़रूर जाओ और ज़रूर जाके बुक चेकआउट करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। और सेकंड पॉइंट जो है टेस्ट मेंटर के लिए मैं बताता रहता हूँ, जो लोग भी ये एक, अ, 71,000 में कोई भी अगर ये वीडियो देख रहे हो तो वो टेस्ट मेंटर टाइपिंग टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ये नहीं करोगे तो फाइनल स्टेजेस में आप लोग रिजेक्टेड भी हो जा सकते हो, क्योंकि CGL का टाइपिंग स्पीड काफ़ी अच्छा रहता है। CHSL के तरफ उतना भी अच्छा नहीं रचा, मांगता है, लेकिन अच्छा मांगता है। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि टाइपिंग और बुक्स ठीक ठाक से पढ़ो, दोनों का ही लिंक डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में है, जाओ, रेफरल लिंक भी है, उससे आप लोगों को डिस्काउंट भी मिलेगा, प्रैक्टिस करते रहो। अब मेन पॉइंट में है ये जो वैकेंसी एंड पोस्ट्स हैं, एक बार देख लेते हैं। 71,112 जा रहा है, जहाँ पे वैकेंसीज है 8,500 के आसपास, मतलब वन इस टू एट के आसपास लिया हुआ है, ठीक है, वन इस टू टेन भी नहीं। अब सी एस एस में 700 लोग चले जाएंगे, 700 लोग चले गए। मैं ये पकड़ के चलता हूँ, ये एटलीस्ट ये पकड़ के चलता हूँ कि 71,112 में से एटलीस्ट 10% जो होता है, 7100 एटलीस्ट जो 10% होता है, जो है 7100 लोग, ये लोग एटलीस्ट क्वालिफाई करेंगे टायर 2 के बाद, मतलब टायर 2 के बाद इन द फाइनल स्टेजेस अब इसमें से सिलेक्शन होगा। मतलब 8000 तो वैकेंसीज है, तो 7000 लोग तो क्वालिफाई करेंगे ही। उसके छोड़ के मैं दे ले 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 लेता हूँ कि वो लोग टाइपिंग वाइपिंग सब कुछ लेके वो लोग 12000 लोगों को ले रहा है, उसमें से 8000 लोगों को नौकरी मिलेगा, क्योंकि उससे ज़्यादा कितना लेगा। अगर उससे ज़्यादा लेता है सपोजिटली 71,000 में, वो उसको सोच ले स्टाफ सिलेक्शन की 20,000 लोगों को क्वालिफाई करवाएंगे, फिर अगर टाइपिंग में फेल किया, कंप्यूटर में फेल किया, देखा जाएगा। तो अगर 20,000 जाता है तो मेन कंपटीशन तो यहाँ पे हो गया, टायर 2 में ज़्यादा कंपटीशन नहीं होगा। टायर 2 में इसीलिए नहीं होगा क्योंकि 70,000 में 20,000 लोग अगर सिलेक्टेड होने वाले हैं तो करीबन वो 30% के करीब आ ही जा रहा है। तो 30% सिलेक्शन रेट इन टायर 2 कभी हुआ नहीं था पहले, इस बार भी बहुत कुछ नया देखने को शायद मिल सकता है। लेकिन मैं यही बताने वाला हूँ कि जो लोग भी टायर 2 के लिए जा रहे हो इतना ईजिली मत लेना। क्यों मैं बता रहा हूँ, मैं सपोजिटली 12 भी नहीं पकड़ता हूँ, 7 भी नहीं पकड़ता हूँ, मैं बीच में 14 के पकड़ के चलता हूँ। 14,000 लोगों को क्वालिफाई किया, उसमें से कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट सब मिला के उन लोगों को लग रहा है मुझे कैंडिडेट्स मिल जाएगा। अब 14,000 में से जो फर्स्ट जो फर्स्ट दिल्ली चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, 1,000 तो एक्सटर्नल एफ एस एफ एस में चला गया, फर्स्ट 1,000 में मैक्सिमम लोग सी एस एस ए एस ओ में चला गया, तो 1,000 लोग हम मेरा चला गया, ठीक है। अब 8,000 के वैकेंसीज में मैं बात कर रहा हूँ, 14,000 में 8 के लोग जाने वाले हो, तो 8,000 में 1,000 लोग चला गया 692 में। और उसके बाद अगर कोई भी चाहते हैं कि जीएसटी वीएसटी मिल रहा है तो पहले से 2,000 से 2,500 तो जीएसटी में चला गया, क्योंकि जीएसटी लोग लेगा ही लेगा, पहले से बाद में से जो भी है, जिन लोगों को भी मिलेगा। बहुत सारे लोग ऐसा होगा कि अच्छा मार्क्स है लेकिन मुझे होम पोस्टिंग चाहिए, इसलिए मैं जीएसटी नहीं लेके मैं आ, कोई बयालीस सौ ग्रेड पे एसटीए ले लेता हूँ, तो बहुत लोग वैसा होगा। लेकिन मैं रैंक वाइज बता रहा हूँ, ये 3,500 तक जीएसटी एएसओ फिलअप हो गया। अब 22 में क्या था, 22 में डीए था कुशन पोस्ट, ये सीपीटी पोस्ट भी नहीं था, और सीपीटी पोस्ट नहीं होने के कारण से ये पोस्ट बहुत अच्छा, अच्छा था कि डायरेक्ट इसमें चले आ पाऊंगे, लेकिन ये सारे अभी सीपीटी पोस्ट है और डीए है ही नहीं इस साल, हो गया। तो आईटीआई सीपीटी पोस्ट नहीं है, लेकिन आईटीआई का कट ऑफ हाई जाएगा। पीओ सीपीटी पोस्ट है, एग्जामिनर सीपीटी पोस्ट है, तो सीपीटी का कट ऑफ हाई रहना होगा। तो मैं पकड़ लेता हूँ कि पहले ये जीएसटी भी सीपीटी पोस्ट है और सीएसएस भी सीपीटी पोस्ट है, मतलब चारों टॉप पोस्ट सीपीटी पोस्ट है आईटीआई छोड़ के। तो मैं चारों पोस्ट में तो मिनिमम 4000 लोग जाएगा ही जाएगा ना।
चार हज़ार लोग चले गए, आठ हज़ार में से चार हज़ार लोग चले गए। अब बहुत लोगों को लगेगा कि शायद मेरा तो नहीं होगा, मैं एस टी ए ले लेता हूँ, एस टी ए नहीं मिलने से मुझे सी जी ए तो मिल ही जाएगा। कोई किसी को लगेगा मैं सी जी ए ले लेता हूँ, नहीं मिलने से टी ए तो मिल ही जाएगा। तो टी ए और सी जी ए में मिला के छब्बीस सौ है, तो छब्बीस सौ लोगों को नौकरी मिल रहा है सी जी ए और T S C B I C में, T S C B D T C B I C. अब यहाँ पे देख लेते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो जी एस टी मिल रहा है लेकिन एस टी ए लेगा फॉर होम पोस्टिंग। तो क्या होगा मैं ये बता देना चाहता हूँ, ये सिक्स ट्वेंटी टू तो पहले फिलअप हो जाएगा, लेकिन ये जीएसटी और एसटीए ये एक साथ फिलअप होगा, एक साथ फिलअप होगा। मतलब जीएसटी और एसटीए में जो अट्ठाईस सौ वैकेंसीज है करीबन एक साथ फिलअप होगा, लेकिन बहुत सारे वैकेंसीज फिलअप भी नहीं होगा। मैं फिर भी अगर पकड़ लेता हूँ कि किसी लोगों को चौबीस सौ अट्ठाईस सौ ग्रेड पे मिला है पहले वाली CGL में इक्कीस में या बाईस में, और यहाँ पे जीएसटी मिल रहा है तो वो बाहर में जाने के लिए रेडी है तो जा भी रहा है, क्योंकि ज़्यादातर वैकेंसीज हैदराबाद और मुंबई में ही है, बेंगलोर में भी है, तो बाहर जाने वाले तो जा रहा है, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं जाएगा क्योंकि उन, उन लोगों के लिए होम पोस्टिंग में एसटीए क्यों जाएगा। अगर एसटीए मुझे होम पोस्टिंग मिलता है तो पाँच साल में मैं तो होम में ही जीएसटी इंस्पेक्टर बन जा रहा हूँ, तो मैं जीएसटी के लिए बाहर क्यों जाऊँ जहाँ पे ट्रांसफ़र ही नहीं है। सीम्स लॉजिकल। तो इसका सीट बहुत एंड तक चलेगा, इसका सीट इससे पहले ही फिलअप हो जाएगा। और लास्ट में जो जो सीट फिलअप होगा वो है I T I, C G A और T S C B I C. इसका मतलब मैं यही बताना चाहता हूं, इसका मतलब जो मैं बोलना चाहता हूं यहाँ पे, ये जो कट ऑफ जाने वाला है अभी टायर टू में, जो फाइनल कट ऑफ, क्योंकि सी जी ए, अकाउंटेंट, अकाउंटेंट, ऑडिटर ये सब में करीबन एक सौ डेढ़ सौ वैकेंसीज है, तो उसका तो हाई कट ऑफ जाएगा ही जाएगा तो करीबन। लेकिन ये जीएसटी और एसटीए का कट ऑफ, और याद रखिएगा थ्री थर्टी प्लस तो जाएगा ही जीएसटी का कट ऑफ, लेकिन ईए का भी, जो लोग ईए के लिए भी जाने वाले हो कि मुझे एसटीए चाहिए, उन लोगों को भी थ्री, थ्री थर्टी के आसपास मिलना है, क्योंकि इस दोनों पोस्ट का एक ही कट ऑफ जाएगा। दोनों ही बहुत वैल्यूएबल पोस्ट है और दोनों में ही बहुत अच्छा है। अगर मुझे बाहर में जीएसटी इंस्पेक्टर मिल रहा है और मुझे अगर घर में एसटीए मिल रहा है बयालीस सौ ग्रेड पे, जहाँ पे मुझे पता है कि पाँच साल के बाद मैं ऑटोमेटिकली इंस्पेक्टर बन जाऊँगा, तो मैं बाहर तो जाऊँगा नहीं। तो इसी के कारण एसटीए और ईए, ईए और जीएसटी इंस्पेक्टर करीबन एक साथ फिलअप होगा। पहले एएसओ फिलअप होगा सीएसएस का, फिर बाद में सब फिलअप होगा। और मैं ये बता देना चाहता हूँ कि अट्ठाईस सौ ग्रेड पे के लिए जो भी लोग जाने वाले हो, सीजीए का तो ठीक है, लेकिन सीएजी, सीजीडी एक वैकेंसी ही नहीं है ज़्यादातर, इन लोगों का तीन सौ बीस प्लस लेके आओ फॉर जनरल। ये सब यूआर के लिए मैं बता रहा हूँ।
मैं जो स्ट्रेटजी, मैंने जो वीडियो दिया था वहाँ पे मैंने बताया था टारगेट 340 प्लस। अब मुझे लगता है अगर 340 प्लस आपको नहीं मिलेगा तो आपको 4600 ग्रेड पे ही नहीं मिलेगा, शायद आपको 2800 ग्रेड पे मिलेगा, क्योंकि छियालीस सौ, बयालीस सौ, छियालीस सौ के बाद क्या रहता है, बयालीस सौ, बयालीस सौ इस बार है ही नहीं, सिर्फ है 570 वैकेंसी ऑफ ई और ई और जीएसटी एक साथ एक साथ फिलअप होगा। जैसे हम लोग लास्ट ईयर भी देखे थे जीएसटी इंस्पेक्टर और डीए का कट ऑफ करीबन एक। दैट इज वाई जिन लोगों का मार्क्स 330 प्लस होगा यूआर, उन लोगों का बहुत सारे ऑप्शंस रह जाएगा, लेकिन जिन लोगों का मार्क्स भी थ्री, थ्री ट्वेंटी के नीचे आ जाएगा उन लोगों का ऑप्शंस बहुत घटता जाएगा और हो सकता है तुम्हें 2800 या 2400 तक मिले, क्योंकि मुझे लगता है इस साल 2400 ग्रेड पे के लिए भी कट ऑफ 310 प्लस जाएगा फॉर यूआर। फिर जाके कंप्यूटर में कट ऑफ होगा, फिर जाके टाइपिंग टेस्ट में कट ऑफ होगा, सब दे दू के फिर होगा। और बहुत सारे लोग क्योंकि 24 में जाने वाले हो, 24 के लिए एक डिटेल वीडियो मैं लाऊंगा, मैं ला रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो 24 के बारे में होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग इससे रिजेक्टेड होकर 24 में जाने वाले हो। और जो लोग भी 24 में जाने वाले हो, ये वीडियो अभी तक देख रहे हो, ये बात जान लो कि 24 में ऐसा कंपटीशन जो है टायर 1 में इससे भी ज़्यादा होगा, क्योंकि 22 में तो वैसे ही बहुत लोगों को मिल गया था, लेकिन 23 में तो टायर 1 में लोगों को मिला नहीं है, तो सारे लोग तो 24 में ही जाने वाले हैं, तो 24 का कट ऑफ और भी हाई जाएगा अकॉर्डिंग टू मी, अगर वैकेंसी कंसिडरेबली हाई नहीं रहता। अगर इस साल 8000 वैकेंसीज है तो नेक्स्ट साल अगर 12000 या 13000 वैकेंसी नहीं रहता है तो कट ऑफ तो करीबन 160 के आसपास चला जाएगा फॉर जनरल। और मैंने जो स्ट्रेटेजी बताया था रीजनिंग का और जीके मैथ्स इंग्लिश का टायर 2 का एक स्ट्रेटेजी डिटेल मैंने किया है प्लेलिस्ट में, आई बटन में शेयर कर दो, जाओ जाके एक बार पूरा देख लो, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। लाइक मेनी अदर वीडियोस, मेरा दो वीडियो मिला के भी एक घंटा नहीं होगा, 50 मिनट 55 मिनट के करीबन होगा। बहुत मेहनत करके मैं दोनों वीडियो बनाया विद अ प्रॉपर प्रेजेंटेशन स्लाइड। जाओ आई बटन में है देख लेना। और कोई भी जॉब प्रोफाइल के लिए इंटरेस्टेड हो ऊपर में आई बटन में है, जाओ देख लेना। कोई और भी वीडियोस चाहिए, CGL 2023 का पूरा प्लेलिस्ट है आई बटन में। CGL 2024 के लिए मैं लेके आ रहा हूँ और बाकी सारे एग्जाम्स के लिए भी लेके आ रहा हूँ। इस चैनल को फॉलो करते रहिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और इंस्टाग्राम आईडी और फेसबुक आईडी में ज़रूर अपना क्वेरीज पूछिएगा। टेलीग्राम में ज्वाइन, ज्वाइन कर लीजिएगा, बहुत सारे इंपॉर्टेंट डेटा मैं वहाँ पे शेयर करते रहता हूँ। और ये वीडियो के ऊपर क्या फीडबैक है बताना मत भूलना, क्योंकि इस साल जो लोग भी टायर 2 में जाने वाले हो 71,000 में से अगर कोई ये वीडियो देख रहे हो, मैं इन लोगों को यही बताने वाला हूँ कि at least if you are from UR target 330 plus, if you are from SC ST target 300 plus, if you are from OBC target 325 328 plus, और if you are from EWS the same thing 325 plus. उससे नीचे में 4600 ग्रेड पे ही नहीं मिलेगा।
क्योंकि अगर डेढ़ सौ मार्क्स मिल रहा है, सेवेंटी वन थाउजेंड और वन इस टू एट ले रहा है, बहुत सारे वैकेंसीज तो रह जाएगा, बहुत सारे लोग ज्वाइन नहीं करेगा, बहुत सारे लोग टाइपिंग क्लियर नहीं करेगा, तो बहुत सारे धमाल मच जाएगा, पूरा एकदम मारपीट हो जाएगा tier 2 में। लेकिन जो लोग में कंप्यूटर में पास कर जाओगे, जो लोग टाइपिंग में पास कर जाओगे, जो लोगों को थ्री, थ्री थर्टी प्लस हो रह जाएगा, उन लोगों को घर में पोस्टिंग भी बहुत आसानी से मिल जाएगा। इन 4200 एंड 4600 ग्रेड पे में बाहर पोस्टिंग मिल जाएगा। 4600 घर, घर में पोस्टिंग मिलने के लिए 340 plus for you. This is my verdict. Let's see क्या होता है। देखते रहिए इस चैनल, जो जो वीडियो मैंने प्लेलिस्ट में दिया ज़रूर फॉलो कीजिए। बताइए कैसा लगा चैनल। अभी तक वीडियो देख रहे हो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल देन मेरा नाम है Pratyay. Keep following made for SSC and जो भी CGL tier 2 के लिए जाने वाले all the very very best. कोई भी क्वेरी है टेलीग्राम इंस्टाग्राम में पूछो, और जो भी जा रहे हो 2024 में लेट्स नॉट लूज होप, क्योंकि इस बार हम लोग जीतेंगे। Coming with you with a brand new video on CGL 2024. Until then, tata, goodbye, all the very best. This is Pratyay signing off.